अपमान और तिरसकार दो ऐसी चीजें हैं जो किसी के आत्ममान को क्षीन करती हैं और उसके साथ असहमती का एहसास कराती हैं जब हमें इन विशयों का सामना करना पड़ता है तो सामान्यत अपने आपको समझोता करना पड़ता है लेकिन यदि यह स्थिती बार-बार बनती है तो उसे अच्छा विचार करने की आवश्यक्ता होती है जब हम बार-बार अपमान और तिरसकार का सामना करते हैं तो यह हमा स्वार्थ के लिए आनिकारक हो सकता है इससे हमारी आत्म सम्मान को प्षति पहुचती है और हमारा सामाजिक संबंध भी प्रभावित होता है समय समय पर अपमान और तिरसकार को समझने के बाद हमें उचित कदम उठाना चाहिए हमें अपने अधिकारों की रक्षा करनी चाह है और हम बार बार अपमान और तिरसकार का शिकार बनते हैं तो वहां रुकना और साहस की कमी करना गलत होगा हमारा वहां से उठकर उस अस्थान से हट जाना या चले जाना ही सही होगा अपमान और तिरसकार को सहना या उनके प्रति निराशा नहीं करना चाहिए बलकि हमें उनका मुकाबला करना और अपने अधिकारों की रक्षा करना चाहिए यह हमारी गरिमा और स्वाभीमान की रक्षा करता है और हमें समाज में उचित स्थान प्राप्त करने में मदद करता है दोल्सों इसे लाइक शेयर करिएगा और चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा थैंक्स फॉर लिस्निंग